हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी लोगों का RealQuickAnalysis चैनल पर। चलिए अब जल्दी से चर्चा कर लेते हैं अपने आज के रोचक एनालिसिस की।
साल दर साल यह देख देख कर हम सभी तंग आ चुके हैं कि अमेरिका अपने आप को पर्यावरण का ठेकेदार समझता है। बोले तो दुनिया भर को यही ज्ञान अमेरिका बांटता फिरता है कि ग्लोबल वार्मिंग को कम करने के लिए तुम यह कर लो, तुम वह कर लो। अमेरिकी और उसके डॉलर के दम पर इतराने वाले एनजीओज ने ऐसी ही बातें करके ना जाने कितने डेवलपमेंट प्रोजेक्ट को पैदा होने के पहले पेट में ही मार दिया। लेकिन अफगानिस्तान में हम सभी ने देखा कि सब कुछ लुटाने के बाद भी अमेरिकियों की अकल ठिकाने पर नहीं आती है। इसलिए तो देख लीजिए, लाल भुजक्कड़ बाइडेन के पर्यावरण के ऊपर काम करने वाले विशेष प्रतिनिधि आज भारत आए हुए थे। फिर भाई, पर उपदेश कुशल बहु तेरे, यह कर लो वह कर लो, भारत में दो दिन ज्ञान देंगे फिर चले जाना है इनको चीन में, जहां इन्हें बोलना नहीं सिर्फ सुनना है। और वैसे भी जब यह महाशय बोलेंगे तब चाइनीज लोग कान में रुई ठूस कर सिर्फ मुस्कुराते रहेंगे। अब भाई जी बाइडेन के विशेष प्रतिनिधि भारत आ गए तो बात करनी तो बनती है, लेकिन इस बार भारत सुनने के नहीं सुनाने के मूड में था। साल 2015 में भारत और फ्रांस ने मिलकर नींव रखी थी International Solar Alliance की। तब से लेकर आज तक 124 देश इस अलायंस में शामिल हो चुके हैं, लेकिन इस सूची से अमेरिका का नाम आज भी नदारद है। अब भाई साहब आप ही बताएं यह कब तक चलेगा? यदि अमेरिका चाहता है कि हम उसके नेतृत्व वाले ग्लोबल अलायंस का हिस्सा बने तो क्या अमेरिका का दायित्व नहीं बनता कि वह भी International Solar Alliance में शामिल हो? आखिर कब तक हम एक हाथ से ताली बजाने की कोशिश करते रहेंगे? लेकिन इस बार जनाब भारत तैयार था, इसलिए तो प्रेसिडेंट बाइडेन के प्रतिनिधि से भारत ने आधिकारिक रूप से कह दिया कि अब भाई आ जाओ बिल्कुल लाइन पर, शामिल होना है आपको International Solar Alliance में। कूटनीतिक भाषा में भले ही यह कह दिया गया कि भारत ने अमेरिका से रिक्वेस्ट की, अरे भाई यह रिक्वेस्ट नहीं है, अब खेल बदल चुका है। अब सर भारत झुकाकर यह नहीं मान लेता है कि अमेरिका के मुंह से आकाशवाणी होती है, जो अमेरिका ने कहा वही करना है। अब जो भी रिश्ता होगा वह बराबरी का रिश्ता होगा। वैसे भी यह अभिमान नहीं, हमारा अधिकार है। बता दें अमेरिका कि है कोई देश दुनिया में जिसने इतनी बड़ी स्केल पर सोलर पावर प्लांट लगाए, जबकि हम विकासशील देश हैं, बनाने को हम भी चीन की तरह बहाने बना सकते थे, लेकिन वह हमारी आदत नहीं है। हम अपनी जिम्मेदारी समझते हैं और उसे निभाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन पर्यावरण के नाम पर प्रगति में बाधा स्वीकार नहीं होगी। अब भाई साहब देखते हैं यह महोदय अमेरिका जाकर बाइडेन को बोतल में उतार पाते हैं या नहीं। हम तो कहते हैं कि ना हो अमेरिका शामिल International Solar Alliance में, कम से कम अगली बार वह यहाँ आकर फालतू का ज्ञान बांटने से पहले दस बार सोचेंगे, यही हमारे लिए काफी है। दोस्तों,
अब हम आपके साथ साझा करना चाहेंगे कि 27 अगस्त को हमने राम का नाम लेके डीसीएम श्रीराम इंडस्ट्रीज पर एनालिसिस अपने free Telegram channel ETF knowledge show पर साझा किया था। तब यह स्टॉक 420 के आसपास था। बोले तो कालिक पुती हुई थी इसके मुंह पर, किसी को तब याद ही नहीं आया। यह उसी लेवल पर पड़े पड़े कई दिनों तक यह सबको खरीदने का मौका देता रहा और आज देखिए एक ही दिन में 12% के उछाल के साथ यह पहुंच गया है चार सौ पंचानवे के लेवल पर। अगर 480 की ग्रेट वॉल ऑफ चाइना पार हो गई तो डीसीएम श्रीराम इंडस्ट्रीज का ड्रोन नई ऊंचाई पर उड़ने लगेगा। भविष्य में क्या होगा क्या नहीं हमें नहीं पता, लेकिन आप ऐसे सुनहरे मौके अपने दम पर सबसे पहले पकड़ पाएं, इसलिए तो हमने बनाया है आत्मनिर्भर इन्वेस्टर कोर्स। अब जरा दोस्तों आप लोग ध्यान से सुन लीजिए। शुरुआती ऑफर के अंतर्गत यह कोर्स जिसकी एक्चुअल वैल्यू दस हजार से भी अधिक है, उसे आप हमारी लागत के महज एक हजार रुपये में सब्सक्राइब कर सकते हैं। इस आकर्षक ऑफर का लाभ उठाएं, कहीं मौका हाथ से छूट ना जाए। अंत में इस वीडियो के स्पॉन्सर वेदव्रत मिश्रा जी को धन्यवाद देते हुए हम यह वीडियो समाप्त करते हैं।
सो फ्रेंड्स, ये था हमारा आज का एनालिसिस। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई हो। यदि ये वीडियो आपको पसंद है तो प्लीज़ इसको लाइक ज़रूर कीजिए, आगे अपने फ्रेंड्स के संग शेयर भी कीजिए। साथ ही ऐसे ही और नए इंटरेस्टिंग एनालिसिस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत अधिक धन्यवाद। सो फ्रेंड्स, ये था हमारा आज का एनालिसिस। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई हो। यदि ये वीडियो आपको पसंद है तो प्लीज़ इसको लाइक ज़रूर कीजिए, आगे अपने फ्रेंड्स के संग शेयर भी कीजिए। साथ ही ऐसे ही और नए इंटरेस्टिंग एनालिसिस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत अधिक धन्यवाद।